नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC, JBT commission, SI conductor, JYT post code 965 और वेरियस एग्जाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 150 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी जो सभी स्ट्रीम वालों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। वहाँ पर आपको मेनली जीके और साइकोलॉजी के क्वेश्चंस ही आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 में बोला गया कि हड़प्पा सभ्यता पर कौन सा कथन जो है वो सत्य है, which statement on the Harappa civilization is correct. तो हड़प्पा सभ्यता पर कौन सा कथन जो है वो सत्य है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, पशुपति उनके द्वारा पूजनीय थे। जो हड़प्पा सभ्यता पर ये जो कथन है, ये स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है कि वे पशुपति उनके द्वारा पूजनीय थे, पशुपति की पूजा करते थे। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में। आपको पता होगा जो हड़प्पा सभ्यता की जो खोज थी वो उन्नीस सौ इक्कीस में, 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा स्थल की खोज की, जो वर्तमान में कहाँ पर प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट में पाकिस्तान के मोंटगोमरी ज़िले में रावी नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा संस्कृति के जो सबसे ज़्यादा स्थल हैं वो गुजरात, गुजरात में आज़ादी के बाद खोजे गए हैं, ये आपने याद रखना है। हड़प्पा की खोज जो थी वो सन वर्ष 1921 में दयाराम साहनी ने की थी और हड़प्पा जो है अभी प्रेजेंट में पाकिस्तान के मोंटगोमरी ज़िले में रावी नदी के किनारे स्थित है। और हड़प्पा संस्कृति के जो सबसे ज़्यादा स्थल जो थे वो गुजरात में आज़ादी के बाद खोजे गए थे। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो पशुपति की पूजा करते थे। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 81 पे चलते हैं। भारत की जाति व्यवस्था डैश के लिए बनाई गई थी। The caste system of India was created for. तो भारत की जो जातीय व्यवस्था थी वो किसके लिए बनाई गई थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 81 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर है श्रम का व्यावसायिक विभाजन जिससे हो, हो सके उसके लिए भारत की जो जाति व्यवस्था जो थी वो बनाई गई थी। Occupational division of labour, the caste system of India was created for occupational division of labour. Option number A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भारत की जाति व्यवस्था जो थी वो श्रम का व्यावसायिक विभाजन के लिए बनाई गई थी।
क्वेश्चन नंबर 82 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 में बोला गया है कि संथारा किस समुदाय का धार्मिक अनुष्ठान है? Santhara is a religious ritual of which community. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संथारा जो है वो किस समुदाय का धार्मिक अनुष्ठान है? क्वेश्चन नंबर 82 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, जैन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। संथारा जो है वो जैन धर्म का, जैन समुदाय का धार्मिक अनुष्ठान है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बात करते हैं जैन धर्म के बारे में। आपको पता होगा जैन धर्म जो थे, जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए थे। जो पहले तीर्थकर थे तो जैन धर्म के संस्थापक जो थे वो ऋषभदेव थे और महावीर स्वामी जो थे वो 24वें और अंतिम तीर्थकर थे। उनके पिता का नाम, महावीर स्वामी के पिता का नाम जो था वो सिद्धार्थ था, माता का नाम त्रिशला था, पत्नी यशोदा। और गृह त्याग जब किया था वो 30 वर्ष की आयु में किया था। ज्ञान प्राप्ति जो हुआ था उन्हें कैवल्य जम्बी ग्राम में हुआ था। मृत्यु उनकी पावापुरी चार सौ अड़सठ बीसी में हुई थी। जैन धर्म ग्रंथों की जो भाषा है वो प्राकृतिक है, ये भी आपने याद रखना है। और जैन धर्म के जो दो पंथ हैं वो श्वेतांबर और दिगंबर है। श्वेतांबर मतलब श्वेत श्वेत वस्त्र धारण और दिगंबर जो है वो वस्त्र रहित, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं जैन महासंगतियाँ जो हुई थी। तो जैन प्रथम जैन संगति जो थी वो कब हुई थी? वो 322 से लेकर दो सौ अठानवे ईस्वी पूर्व हुई थी। किस स्थल में हुई थी? पाटलिपुत्र में हुई थी। संगीति के जो अध्यक्ष थे वो स्थूलभद्र थे। और दूसरी जो जैन संगति हुई थी, दूसरी जो जैन संगति हुई थी वो 512 ईस्वी में बल्लभी स्थल में हुई थी। देव देवऋद्धि जो थे वो संगति के अध्यक्ष थे, ये भी आपने याद रखना है। और उसके बाद बात करते हैं महावीर के प्रथम अनुयायी जो थे, महावीर स्वामी के जो प्रथम अनुयायी थे वो उनके दामाद प्रियदर्शनी के पति जामिल बने थे, ये भी आपने याद रखना है। महावीर के जो प्रथम अनुयायी थे वो कौन थे? वो उनके दामाद जामिल, प्रियदर्शनी के पति जामिल जो थे वो उनके प्रथम अनुयायी बने थे। और प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा थी। प्रथम जैन भिक्षुणी कौन थी? वो नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपी थी, ये भी आपने याद रखना है। और जैन धर्मों का जीवन रचित भद्रबाहु रचित कल्प सूत्र में है, ये भी आपने याद रखना है। जैन धर्म का जीवन चरित भद्रबाहु जो है वो रचित है कल्प सूत्र में। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। संथारा जो है वो जैन समुदाय का धार्मिक अनुष्ठान है। क्वेश्चन नंबर 83 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 83 में बोला गया है कि किस सम्राट ने संस्कृत भाषा में, किस सम्राट ने संस्कृत भाषा में नागानंद नाटक जो था वो लिखा था? Which emperor wrote the play Nagananda in Sanskrit language. तो किस सम्राट ने संस्कृत भाषा में नागानंद नाटक लिखा था? क्वेश्चन नंबर 83 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, हर्षवर्धन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हर्षवर्धन ने संस्कृत भाषा में नागानंद नाटक लिखा था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
बात करते हैं हर्षवर्धन के बारे में। तो पुष्य पुष्यभूति वंश जो था वो इसकी स्थापना भी हर्षवर्धन ने की थी। इसकी राजधानी जो थी जी थानेश्वर, राजधानी थानेश्वर को कन्नौज स्थानांतरित किया था। ये किसने किया था? हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन ने क्या किया था? जो इसकी राजधानी थी पुष्यभूति वंश की, वो थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की थी हर्षवर्धन ने। जो हर्षवर्धन के जो नाटक हैं वो कौन कौन से हैं ये भी आपने याद रखना है। एक नागानंद जो क्वेश्चन में पूछा गया है, और भी है रत्नावली, प्रियदर्शिका, ये आपने नोट डाउन कर लेने। ये तीनों नाटक जो हैं वो भी हर्षवर्धन ने ही लिखे हैं। कौन से? नागानंद तो ऑप्शन क्वेश्चन में दिया है। रत्नावली जो हो गया वो भी हर्षवर्धन ने लिखा है। प्रियदर्शिका जो है वो भी हर्षवर्धन ने लिखा है। और हर्ष के दरबारी बाणभट्ट ने हर्षचरित और कादम्बरी की रचना की। हर्ष के दरबारी जो थे वो बाणभट्ट और बाणभट्ट ने हर्षचरित और कादम्बरी की रचना की। चीनी यात्री हेनसांग जो था ने हर्ष के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। ये भी आपने याद रखना है। जो चीनी यात्री हेनसांग था, सी यू की के वो रचयिता थे हेनसांग जो थे वो उन्होंने हर्ष के शासनकाल में भारत की यात्रा की। पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल ऐहोल अभिलेख में हर्षवर्धन के नर्मदा तट पर चालुक्य शासक से पराजित होने का उल्लेख मिलता है। ये भी आपने याद रखना है। आपको पता होगा हेनसांग जो था वो भारत में कितने वर्षों तक रहा था, ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। हेनसांग जो था वो भारत में पंद्रह वर्षों तक रहा था, ये भी आपने याद रखना है। और आया कब था वो हेनसांग चीनी यात्री भारत कब आया था? वो छः सौ उनतीस बीसी में आया था। ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। छः सौ उनतीस छः सौ उनतीस बीसी में हर्षवर्धन जो था, सॉरी हेनसांग जो था वो भारत आया था। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर में बोला गया है कि किस लेखक ने किस लेखक ने अकबर के दीन इलाही को बुद्धिमानी का नहीं बल्कि मूर्खता का मूर्खता का स्मारक कहा। Which which writer has called Akbar Din Ilahi as a monument of his folly not of wisdom. तो किस लेखक ने अकबर के दीन इलाही को बुद्धिमानी का नहीं उसकी मूर्खता का स्मारक कहा था? ये किसने कहा था? क्वेश्चन नंबर एटी फोर का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है। विंसेंट स्मिथ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उन्होंने अकबर के दीन इलाही को बुद्धिमानी का नहीं बल्कि मूर्खता का स्मारक कहा था। तो क्वेश्चन नंबर एटी फोर का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बात करते हैं दीन इलाही के बारे में। तो आपको पता होगा अकबर ने पंद्रह सौ पंद्रह सौ बयासी में क्या हुआ था? पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने सभी धर्मों के उत्तम सिद्धांतों को लेकर तौहीद इलाही या दीन इलाही नामक नए धर्म की स्थापना की। ये आपने याद रखना है। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने सभी धर्मों को उत्तम सिद्धांतों को लेकर तौहीद इलाही या दीन इलाही नामक नए धर्म की स्थापना की थी।
आपको पता होगा दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला जो प्रथम और अंतिम हिंदू शासक था वो कौन था? वो बीरबल था। ये भी आपने याद रखना है। अकबर की बात करते हैं। अकबर का जन्म पंद्रह सौ बतालीस में अमरकोट में हुआ था। अकबर का राज्याभिषेक पंद्रह सौ छप्पन में कालानौर में हुआ था। सिंहासन पर बैठते ही अकबर ने बैरम खान की सहायता से पंद्रह सौ छप्पन में पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत के दूसरे युद्ध में हेमू विक्रमादित्य को पराजित किया था। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी के प्रसिद्ध युद्ध में अकबर के सेनापति राजा मान सिंह ने मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप को पराजित किया था। ये भी आपने याद रखना है। और जो बुलंद दरवाज़ा जो था वो अकबर ने गुजरात जीतने के उपलक्ष्य पर बनाया था, ये भी आपने याद रखना है। और अकबर की माँ का नाम जो था वो हमीदा हमीदा बानो बेगम था। और अकबर के दरबार में नवरत्न के नाम से प्रसिद्ध नौ व्यक्ति कौन कौन थे? वो बीरबल, मानसिंह, फैजी, टोडरमल, अब्दुल रहीम खान खाना, अबुल फजल, तानसेन, भगवान दास और मुल्ला दो प्याजा जो थे वो अकबर के दरबार में नवर नवरत्न के नाम से प्रसिद्ध नौ व्यक्ति थे। और अकबर की जो मृत्यु हुई थी ये भी आपने याद रखना है। अकबर की जो मृत्यु सोलह अक्टूबर सोलह सौ पाँच को हुई, इसे आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटी फाइव पे चलते हैं। जहांगीर का मकबरा कहाँ बना था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The tomb of Jahangir was built at. तो जहांगीर का जो मकबरा है वो कहाँ बना कहाँ बना था? क्वेश्चन नंबर एटी फाइव का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, लाहौर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा जहांगीर का बचपन का नाम जो था वो सलीम था। उसने न, न, नूरुद्दीन की उपाधि धारण की थी। जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को शहजादे खुसरो की सहायता करने के कारण फांसी लगवा दी थी, ये भी आपने याद रखना है। जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकला जो थी वो चरमोत्कर्ष पर थी, चरम पर थी, ये भी। उसने राज्य की जनता को न्याय दिलाने हेतु सोने की जंजीर को अपने महल के बाहर लगवाया था, ये भी आपने याद रखना है। जहांगीर ने फारसी में अपनी आत्म आत्मकथा तुजुक जहांगीरी की रचना की थी। और जहाँ शाहजहाँ ने शाहजहाँ ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था। सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु हो गई थी। कब हुई थी जहांगीर की मृत्यु? जो हुई थी वो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुई थी। जहांगीर के मकबरे का निर्माण नूरजहां ने लाहौर के निकट शाहदरा नामक स्थान पर करवाया था। कहाँ पर? लाहौर के जो निकट स्थान है शाहदरा नामक स्थान पर जहांगीर के मकबरे का निर्माण नूरजहां ने करवाया था। ये भी आपने याद रखना है, जो पाकिस्तान में है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स में बोला गया कि आचार्य विनोबा विनोबा भावे ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ किया? From where did Acharya Vino Vino Vinoba Bhave started the individual satyagraha in 1940? तो आचार्य विनोबा भावे ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ किया था? क्वेश्चन नंबर छियासी का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, पावनार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन पे चलते हैं। स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया था। आधा स्वदेशी मूवमेंट वाज लॉन्च। तो स्वदेशी आंदोलन जो था वो शुरू किया गया था किसके लिए? बंगाल के विभाजन के विरुद्ध विरोध के रूप में, as a protest against division of Bengal. इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 88 पे चलते हैं। लाला लाजपत राय किसके विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे जब उन्हें पुलिस निर्दय पुलिस निर्दयता का सामना करना पड़ा था? What was Lala Lajpat Rai demonstrating against when he succumbed to police brutality? तो लाला लाला लाजपत राय जो था, आपको पता होगा, ये साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे, तब उन्हें पुलिस निर्दयता का सामना करना पड़ा था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? ये उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था, ये भी आपने याद करना है। क्वेश्चन नंबर 89 पे चलते हैं। ब्रिटिश क्राउन ने किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत की संप्रभुता प्राप्त की? British Crown assumed sovereignty over India from the East India Company in which year? तो ब्रिटिश क्राउन ने किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत की संप्रभुता जो थी वो प्राप्त की थी? क्वेश्चन नंबर 89 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, अठारह सौ अट्ठावन में। अगले प्रश्न में चलते हैं। ऋग्वैदिक धर्म की जो मुख्य विशेषता थी वो क्या थी? Which was the chief feature of Rigvedic religion? तो ऋग्वैदिक धर्म की जो मुख्य विशेषता थी वो क्या थी? क्वेश्चन नंबर 130 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, यज्ञों का अनुष्ठान जो है, परफॉर्मेंस ऑफ सेक्रीफाइसेस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऋग्वैदिक धर्म की मुख्य विशेषता थी। आपको पता होगा ऋग्वैदिक काल जो था, वैदिक काल का जो विभाजन था वो दो भागों में हुआ था, एक ऋग्वैदिक काल में और एक उत्तर वैदिक काल में। आर्य जो थे वो सर्वप्रथम पंजाब और अफगानिस्तान में बसे थे। मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को माना है। आर्य द्वारा जो निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाई, ये आपने याद रखना है। आर्य द्वारा जो निर्मित सभ्यता थी वो वैदिक सभ्यता कहलाई। आर्यों की जो भाषा थी वो संस्कृत थी, ये भी आपने नोट डाउन करना है। क्वेश्चन नंबर 131 में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 में बोला गया कि चतुर्थ बौद्ध संगति के विवरण ने किस राजाज्ञा के निर्गमन को प्रेरित किया? The proceeding of the fourth Buddhist council led to the issue of which edict. तो चतुर्थ बौद्ध संगति के विवरण ने किस राज, राजाज्ञा के निर्गमन को प्रेरित किया? क्वेश्चन नंबर 131 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, सारनाथ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बात करते हैं जो चौथी बौद्ध संगति हुई थी, बौद्ध महासंगति चौथी जो हुई थी वो बहत्तर ईस्वी में हुई थी, कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। शासक कौन था? कनिष्क, कनिष्क जो था वो शासक था और संगति के जो अध्यक्ष थे वो वसुमित्र थे, ये भी आपने याद रखना है। और चौथी बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म जो था वो हीनयान और महायान धर्मों में विभक्त हो गया था। कब हो गया था? चौ-, चौथी बौद्ध बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म जो था वो हीनयान यानी कि पुराना और महायान जो था वो नया, नया धर्मों में विभक्त हो गया था। तो ऑप्शन नंबर सी भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चतुर्थ बौद्ध संगति के विवरण ने किस राजाज्ञा के निर्गमन को प्रेरित किया था? सारनाथ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 132 में बोला गया है कि हुण नेता मिहिरकुल किससे परास्त हुआ था? The Huna leader Mihirakula was defeated by. तो हुण नेता मिहिरकुल जो था वो किससे परास्त हुआ था? क्वेश्चन नंबर 132 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, यशोधर्मन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 133 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 में बोला है कि किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? Which Rajput dynasty did not surrender to Akbar. तो किस राजपूत राजवंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था? क्वेश्चन नंबर 133 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, प्रतिहार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। प्रतिहार राजपूत राजवंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 134 पे चलते हैं। अकबर का सबसे प्रसिद्ध दरबारी कवि हिंदी साहित्य में कौन था? The most famous court poet in Hindi literature of Akbar was. तो अकबर का सबसे प्रसिद्ध दरबारी कवि जो था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर 134 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अब्दुल रहीम खान ए खाना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वे अकबर का सबसे प्रसिद्ध दरबारी कवि था हिंदी साहित्य में। बात करते हैं अकबर के दरबार का जो प्रसिद्ध संगीतकार था वो तानसेन था। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार जो था वो अब्दुल समद था, ये भी आपने याद रखना है। दसवंत और बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अकबर का सबसे प्रसिद्ध दरबारी कवि जो था हिंदी साहित्य में वो अब्दुल रहीम खान ए खाना था। क्वेश्चन नंबर 135 पे चलते हैं। विक्रमशिला में प्रसिद्ध मठ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? The famous monastery at Vikramshila was founded by था। तो विक्रमशिला में प्रसिद्ध मठ की जो स्थापना थी वो किसके द्वारा की गई थी? क्वेश्चन नंबर 135 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, पाल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 136 में बोला गया कि Mahabharata is also known as, Mahabharata को डैश के नाम से भी जाना जाता है। तो friends according to final answer की इस क्वेश्चन की सभी को ग्रेस दी। आपको पता होगा महाभारत को जय संहिता के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 137 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 137 में बोला गया है कि डैश के शासन के दौरान पहली बार मंगोलों ने भारत में घुसपैठ की थी। मंगो, Mongols introduced into India for the first time during the reign of. तो डैश के शासन के दौरान पहली बार मंगोलों ने भारत में घुसपैठ की थी किसके शासनकाल में? क्वेश्चन नंबर 137 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, इल्तुतमिश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इल्तुतमिश के शासन के दौरान इल्तुतमिश के शासन के दौरान पहली बार मंगोलों ने भारत में घुसपैठ की थी। बात करते हैं इल्तुतमिश के बारे में। इल्तुतमिश जो था वो इसने कुतुब मीनार को बना बनवाकर पूरा किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो था वो कुतुब मीनार का निर्माण कार्य जो था वो प्रारंभ करवाया था, लेकिन इल्तुतमिश ने इसे पूरा करवाया था। इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था शुरू की थी। इल्तुतमिश ने चांदी में टंका तथा तांबे के जित्तल का प्रचलन किया। उसने बगदाद के खलीफा से मान्यता प्राप्त की और ऐसा करने वाला वह प्रथम मुस्लिम शासक बना था। ये भी आपने याद रखना है। इल्तुतमिश ने लाहौर की जगह दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया था। इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोल शासक चंगेज खां मंगवर्णी का पीछा करते हुए सिंध नदी तक पहुंच गया था। ये भी आपने याद रखना है। तो इल्तुतमिश के शासन के दौरान पहली बार मंगोलों ने भारत में घुसपैठ की थी। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठतीस पे चलते हैं। हिजर सभ्यता की गणना की जाती है, the Hijra era is counted from, तो ये कब से की जाती है, इसकी कौन गणना कब से की जाती है? क्वेश्चन नंबर एक सौ अठतीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, छः सौ बाईस ए डी से। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस पे चलते हैं। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी करने वाले कौन थे? Who were the first to issue gold coins in India. तो भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी करने वाले कौन थे? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, कुषाण जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस पे चलते हैं। दिल्ली सल्तनत का जो अंत वस्तुतः डैश के आक्रमण के कारण हुआ था। दिल्ली सल्तनत virtually ended due to the invasion of, तो दिल्ली सल्तनत का जो अंत जो अंत जो था वो वस्तुतः किसके आक्रमण से हुआ था? क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, तैमूर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आपको पता होगा इब्राहिम लोदी जो था वो दिल्ली सल्तनत का तथा लोदी वंश का अंतिम शासक था। दिल्ली सल्तनत का जो अंतिम शासक था तो शासक जो था वो इब्राहिम लोदी था। इब्राहिम लोदी ने पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के हाथों मारा गया और दिल्ली सल्तनत का काल जो था वो समाप्त हो गया था। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण जो था वो पंजाब के शासक दौलत खान लोधी एवं इब्राहिम लोदी चा के लो, इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने दिया था। और दिल्ली सल्तनत का जो अंत था वस्तुतः वो तैमूर के आक्रमण के कारण हुआ था। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC JBT commission, SI conductor, JYT post को नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्जाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।